ग्ञान सूर्य संचरे आपनू चित प्रकाशित करे अही ग्ञान यगन सहु करे चितनू विश्व विकासित करे शब्द प्रकाशित अर्थ उजाशित तर्कमर्मना सहज विकासित ज्ञाना मृत निर्जरे अर्ग्यसव सत्यदेवने धरे धन्य गुर्जरीनी शुब द्रश्टी विश्व कोशनी एविस्रुष्टी तमस ताप संहरे अंतरे सुख समजन नूठरे रेवा जलशी शति दाईनी सत्य सम्मुदा मुप्ति दाईनी विश्व विहारज करे शील सत्व संभरे गुर्जरी विश्वरुपने वरे गुर्जरी विश्वरुपने वरे गुर्जरी विश्वरुपने वरे अधर्णिय मुरब्बी देशाई साहे अन्य सव स्वजनो कई तरकीप थी पत्थर नी कैत तोड़ी छे कई तरकीप थी पत्थर नी कैत तोड़ी छे कुपडना हाथमा शुकुम्री कोई हतोडी छे यह हतोडी एकले भाई भुपेंद्रनू आत्मबढ़ भाई भुपेंद्रनू जीवनबढ़ एनो अडग निर्धार जीत मेडववानी यनी जीत कठोर परिश्रम औने परमात्मा मारहेली अतूट श्रद्धा आब दू भेगू थाईने जी भुपेंद्र त्रिपाकी आजे आपनी सामें उभाद छेते अत्यारे तो भारती रिजर्व बेंक गुजरात ना प्रथम पुर्णत अह प्रग्णियाचक्षू प्रबंधक एटले के मेनेजर तरीके काम करे छे जे गुणोंने कारणे एमने पोताना जीवननी बद्धीज प्रती कुड़ताओने अतिकर्मी ने अनुकुर्तामा फिर भी एटलूज नहीं परन्तु संगर्ष करीने परमात्मामा शद्धा सा थे अने माता पिता न टेका थी एमने जीवन माज एक नवी उंचाई हांसल करी छे ए आपना सहुने माटे अने विशेष करीने अमारा क्षित्र ने माटे परग्नाई चक्षुवना क्षित्र मा काम करता सहुने माटे आश्चरी अने आनन्द नो विश्याई बनी छे प्रेल्णा नो उदाहरन नु निमित्त बनी छे अने एटले ए संदेशो समाज ना मुख्य प्रवाहमा मुकाई एवी अमारा सहुनी इच्छा हाती अने जबूत संस्था ना आंगना मा मुकाई चे त्यारे एनो आनन्द मारे मन तो केटलो बजो हशे इहुन शब्दों मा मुकी शत्तों न थी अने माटे गुजरात विश्वकोष्टस्टनों अने आधरनी एकुमार परदेशाई साहेबनों ने आप सवनों हुरदेपुर्वका आभार मानुछू। पुपेंद्र पाचणती अंद थेली अंदत्वय आवि होतु। बारकमान बहुच तिजस्वी शेक्षणिक आपनी कारकिर दी हती। सीबी एस्सी मा धोरण बार मा साइंस प्रवा साथे गुजरात मा बोर्ड मा प्रथम आवे हताए। अने गुजरात उनिवर्सिटी द्वारा निर्मा इंस्टिटूट आफ टेक्नोलोजी ना आईटी शाखा मा धिरुबाय अंबानी स्कॉलर्शिप मेड़वी ने चार वर लगातार प्रथम आवे ने एमने आँ स्कॉलर्शिप निया धिकृत बनावी हताए। ए अभ्यासक्रम पूरो करया पच्छी केंपस इंस्टिटूट मा टीसी एस जेवी विश्वपरसिद आईटी कंपनी मा एमनी नियुकती थाई। ओपरेशनल मेनेजमेंट नो एग्ज प्रथम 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 दिस्टिंग्शन एणे मेडवी चे। वर्ष बेहजार ने बार मा कोई एक सवारे अचानक जभुपेंद्र बातरूम मा फसलाई पड़े चे औने बेभान थी जाए चे। होस्पिटिलाइज एने करवा मा आवे चे। त्या डोक तार ट्रिटमेंट पाण एना शरीर मा व्यापेला कैंसर ने जल्दी हरावी शक्ती न थी। वड़ी पेरालेक्टी कैटेक्ट थे आखो शरीर अमनू जलाई गय। अने लगभग डोक्टर याशा छोड़ी दिदी के भुपेंद्र नू जीवन बचावी नई शकाए। अन पातापिता ए आवाद छुपावा माते नो प्रयतन करें तयारे भुपेंद्र नू मनोबढ जूओ के एने कहुँ के ना डॉक्तर याशो कहूं चे ए मने कहूँ अने मारे ए वात जानवी जिवन जीवन ना युद्धमा पाच्व फरिष अने ए मजबूत मनोबढ साथे ए पात्मशद्धा तो खरीच बीजा के तना डॉक्तर नी टीटमेंट पन चाली रही बाजुमा समान तरे अने खरेकर आश्चरीय था ए लिते डॉक्तरों ने पन आश्चरीय था ए लिते एने कैंसर ने परास्त करियो पैरालीटिक एटेक मा थी बाहर आवे हो बीजा नाना म पाती ए दवाव नी आड़ास अरे ना शरी रूपर थाई अने धिमेदी मेनी आखो नी रोष्णी ओल्वावा माडी फरी जीवन मा एक मिजोय वो पड़ाव आवे हो के जे बुपेंद्र ने ज ने जाने आवे हो है कांके सामान ने अवरेज मानस ने माटे आवे हो है तो क अंधिशाड़ाओनों संपर करेव एने एक सरस शिक्षक मणी गाया एमनी पासे थी ब्रेल शिक्यू ओड़ियो वीडियो विज्यूल बदा अड़ियो बदा के वी रिते आने वापरी शका ए शिखिली दू अने पच्छी सखत महनत करीने सतत माच्ता रहीने सतत रेडियो स फास्ट फास्ट अने फास्ट आवी में बुपेंद्र एक करता वदू बेंकों मा अधिकारी तरीके पोतानी जातने स्विक्रुत करावी पन तो ये बुपेंद्र नू लक्ष तो हम्मेशा उंचू रही हूँछे आने अटले आने आखरी परीक्षा पी उजवल परिणाम म अने नौकरी मेड़ी नौकरी मेड़ी येटलूद नहीं परन्तु आखा रिजर्बेकों मिनिया ना भारत ना स्टाप्म ना ट्रेनिंग प्रोग्राम मा पने फर्स्ट आवे तमाम देखता लोकों नी बच्चे अने ए रिते आने साबीत करियू के प्रज्णया चक्षू ए दिव्यांग व्यक्ति ने जो साची तक मले चे तो ए जीवन मा गणू बदू करी शके छे हमना हमना एमने आइमने आइएमेफ एटले अंतरराष्ट ये मुद्राकोष नी मुश्केल परिक्षा पन त्राणू टका साथे पसार करी छे अने समग्र विश्वमा सर्व प्रथम प्रज्णया चक्षू तरीकेनू किर्तिमान आजे भुपेंद्र ने राप्त थवी छे आजे काई भुपेंद्र आपनी सामेच छे एनो जो कोई ने यश आपो होए तो एमना माता लक्ष्मी जी उबाथाश्वाप प्री एमने आपो जोई है कारान कि एमने सतात भुपेंद्र ने साचवे उचे अने एरीते एक मात्रुत्वनू एक जलहरता मात्रुत्वनू उत्तम उदाहरणे मने पुरुपाडियू छे भुपेंद्र विशे गणू बदू कही शकाई पन भुपेंद्र ने पोता ने गणू बदू कहवा नूँचे अपने एने सांबढ़िये एना मिजाज ने एनी फितरत ने व्यक्त करता एक मुक्तक थी हुमारी वाद पूरी करिश के आटलो वईभव छता खारो समंदर हू न नि जाय खाली हाथ ते पेलो सिकंदर हू नहीं वो परेंद्र त्रिपाठी ने आपने सांबढ़िये जिसमें कृष्ण जी को जगद गुरू के रूप में जिनकी वंदना हो रही है इस अच्छी सी स्तुति को मेरा बहुत सौभाग यह है कि बचपन से ही मेरे माता पिता के श्वेमुक से बार बार सुनते सुनते ही मुझे कंठस्त हो गई जैसे कवी साब ने मेरे जीवन की पूरी जीवनी इदम सार में निचोड के बताई ही दी तो जब कैंसर की समय मैं गुजर रहा था उस समय यह श्लोक यह संस्कृत का श्लोक इसके अंदर मेरे अमन में ऐसा एक भाव आया है और कि इसके उपर मुझे कुछ इसका विशलेशन करना चाहिए और इस श्लोक के मन्थन करने के पश्चात इसके भीतर से आश्चरय जनक जीवन संधर्भ जीवन संधर्भ या जीवन उपियोगी मैं कह सकूँ ऐसे मोती मुझे मिले और मैं चाहूंगा कि आप सब लोग भी इस इन मोतीयों को खुले दिल से आज मेरे दृष्टिकोंट से देखिया और सुनिये तो क्या आप सब लोग तयार हैं जी तो इस श्लोक में एक ये लाइन आती है देव की परमानंदम ये जो शब्द हैं ये मेरे को इतने अदभुत लगते हैं इतने विलक्षन लगते हैं और इसका कारण ये है कि देव की को परमानंद देने वाले कृष्णत जो जगद गुरु कृष्ण है उनकी हम बंदना करते हैं तो कोई किसी को आनंद कैसे दे सकता है जिसके पास कोई चीज हो तभी तो वो किसी को देगा अगर किसी के पास धन नहीं है तो वो धन का दान क से कर सकता है, पहले किसी के पास धन हो, तो ही तो वो किसी की आर्थिक साहिता कर सकता है, ठीक इसी प्रकार से, इस चीट से प्रमानित होता है, कि कृष्ण भगवान, तो मतलब आनंद के सागर है, पारवार है, मतलब वो मूल स्थोत्र है आनंद के तो ही तो वो किसी को आनंद दे सकते है अब इस श्लोक में परम आनंद का उपयोग किया गया है तो यहां पर परम की जगा देव की आनंदम भी बोल सकते थे पर देव की आनंदम की जगह यहां पर लिकाए देव की परमानंदम तो परम शब्द का उपयोग इसने किया है शायद से कि जो आनंद कभी भी मतलब शाश्वत रहे मतलब उसको कोई हिला ना सके बाकी क्या होता है कि हमारा आनंद आता है और चला जाता है ये एक ऐसा चिर्च भाई जिसको कोई व्यक्ती, वस्तु या परिस्तिती जिस आनंद की हमारी मनोस्तिती को कोई हिला न सके उसको हम परमानंद कह सकते हैं है कि नहीं अब दूसरी बात यह है कि इसमें आनंद क्या है आनंद क्या है इसको समझने के लिए मैं पहले बोलो आनंद क्या नहीं है और आनंद मेरे हिसाब से सुख नहीं है आनंद और सुख में भेध होता है और ठीके यह सारी आध्यात्निक चीज़े मुझे काफी मन अंचिंतन करने से इस लोग के भीतर में से एक के बाद एक यह रहे से उजागर हुए थे तो मैं यह सब आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं कि कि मैं जानता हूं कि आज सदन में जो भी शोता गण है वो बहुत ही मतलब इंटेलिजेंट और विवेक वान है तो मैं आप सब के सामने यह समक्ष मतलब इंश्चिन्त हो कि आपनी बातें रख सकता हूं तो मैं यह कह रहा था कि यह सुख जो है वो सुख क्या है सुख तो आनंद नहीं है यह मैंने कहा पर सुख क्या है फिर तो मैं ऐसा कहना चाहूंगा कि बाहरी जगत में जब भी हमें कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तु या कोई भी परिस्तिति, जब भी हमें अनुकूल लगती है, तब उस स्थिति को हम लोग सुख की स्थिति कहते हैं और इसका ठीक उल्टा अगर हम कहें, विप्रीत कहें तो, कि जब भाहरी जगत की कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तु या कोई भी परिस्तिति, हमें प्रतिकूल लगती है, तो हम उसको दुख की स्थिति कहते हैं तो क्या आप सब लोग इस सुख और दुख की मेरी डेफिनिशन से एगरी करते हैं, क्या आप लोग इसका अर्थ तो यह हुआ कि सुख और दुख ये सब भाहरी जगत का मामला है क्योंकि बाहरी जगत की कोई व्यक्ति, या वस्तू, या परिस्तिती हमें सुख या दुख दे सकते हैं, है की ने? और सुख के उपर अगर थोड़ा से हम और गौर करें तो हम पांच तरीके के सुख होते हैं पांच प्रकार के सुख हो सकते हैं उससे भी जादा भी हो सकते हैं पर मेरी समझ में तो पांच ही आए तो जैसे कि पहला सुख है पंचे इंद्रियों से जो सुख हमें प्राप्त होता है जैसे कि हम जानते हैं हम सब लोग कि हमारी जो पांच इंद्रिया है जिसे श्रवन करने की शक्ती है रसने इंद्री है जिसमें कि हम स्वाच्चक सकते हैं द्रिष्टी की, द्रिष्य देखने की शक्ति, ये भी एक इंद्रिय है, स्पर्ष की, ठीक है, तो ये सुमने की शक्ति, ये पांच इंद्रिया है, इनसे जो हमें सुख प्राप्त होता है, इसको हम पंचेंद्रिय सुख कहते हैं, ठीक है, पंचेंद्रिय सुख में समस्या य आप बोलेंगे कि बस भई, बस बहुत हो गया, आप और नहीं। ऐसे ही दृष्य कितना ही सुन्दर हो, दुनिया के सबसे सुन्दर स्थान हो, आप कितनी देर तक उसको अपलग देख सकते हो, देखते जाओगे, देखते जाओगे, निहारते जाओगे, थोड़ी देर तक आपकी आँखे ठख जाएंगे, आप आँखे बंकर लेंगे, आप बोलेंगे अप और नहीं देखना भई, बस थोड़ा अराम करना है, कितना भी सुन्दर आप म्यूजिक सुन रहे हो, संगीत सुनते सुनते आप ठक जाओगे फिर बोलें कि बस कुछ घंटों के बार तो बोलेंगे आप मुझे थोड़ी दे शान्ती चाहिए तो इंद्रिय सुख जो होता है पंचेंद्रियों से जो सुख प्राप्त होता है उसकी एक सीमा होती है वो असिमित नहीं है वो अनंत नहीं है ठीक है इसके अलावा और भी चार तरीके के सुख है पंचेंद्रिय सुख तो पहला सुख है पहले प्रकार का सुख है दूसरा सु बतानी की आवश्यक्ता नहीं है पर इस सुख के साथ भी एक कहते है ना कि एक सिक्य के दो पहलो होते हैं तो देखने में तो लगता है कि बहुत अच्छा सुख है यह मगर इसके साथ पीछी-पीछी एक दुख आता है पूँच बनके तो वो क्या दुख है कि कुरसी मिल तो स्थान मिल तो गया उच्छा स्थान मगर उसको मेंटेन करने का वो कुरसी अमसे चिनना जाए उसका भय हमेशा रहता है ठीक है ना इस तीसरी प्रकार का जो सुख है वो है यश का सुख मतलब सब लोग हमें जाने पहचाने लोग ता वह वह करे तालीप जाए इसमें भी ए मतलब वास्तविक और नैसरविक रूप से नहीं जीवन जीपाते हैं फिर एक वो बनावटीपन आ जाता है जीवन में और एक अहंकार आ जाता है यश के सुख में जादा भोगने से एक अहंकार जाता है हम नैसरविक स्वभाव में नहीं रह पाते हैं तो यह यश का सुख धन का सुख, कही लोग ऐसे होते हैं, इसे बैंक बैलेंस बहुत ज़्यादा हो गया, तो बस ऐसा लगता है कि धन का सुख बहुत बड़ा सुख है, पर वास्तव में देखा जाए, तो धन का सुख भी बहुत सारे दुखो को पीछे लेके आता है, ठीक है, और जो अन्तिम प् हो, शुख अनुभव हुआ हो, उसको हम याद करकर के हम वापस वर्तमान में सुखी हो सकते हैं, पर कहते हैं न कि जितने भी सुख मैने अभी तक आपको गिना है, उसमें कुछ न कुछ, मतलब कुछ कमी है, तो स्मृती के सुख में भी कमी है, स्मृती का सुख है, यह धो के जैसे हैं. क्योंकि हमारा मन है, जब भी हम याद करने जाते हैं आतीत की, तो ज़्यादा तर ये दुख बातों को ज़्यादा पकड़के बैठता है. सौ अच्छी बाते होंगी और एक गलत बात होगी, तो क्या होगा हमारा मन बार बार उस गलत चीजों को पकड़ के रखेगा. तो यह हमारे चित्त का एक यह स्वभाव बन जाता है, कि हमें इसके लिए सजग रहना होता है. वरना तो अगर हम दुख़द चीजों को स्मृति में याद रखेंगे, तो हम वर्तमान में दुख़द होने लगते हैं. तो स्मृति का सुख इस तरीके से हैं. अब यह जो मैंने पांच प्रकार के सुख बता है, इन पांचों प्रकार के सुख से जो परे है, जिसको मैं परा सुख कहता हूँ, उस परा सुख को, उस परा सुख को ही मैं आनन्द कहता हूँ. परा सुख को यह मैं आनन्द कहूंगा क्योंकि यह जो पांच तरीके के सुख मैंने बता है यह पांचों सुख हमें कहां उपलब्ध होते हैं? बाहरी जगत में इन पांच प्रकार के सुखों को प्राप्त करने के लिए हमें बहिर मुखी होना पड़ता है हम जब तक बहिर मुखी होंगे तो ही तो इन पांच पांच इंद्रियों के सुख को या यश के या धन के सुखों को प्राप्त करेंगे पर इन सबसे जो परे है इन सबसे जो परे है वो सुख है उसको हम मैं कहूंगा जो परा सुख है वो आनन्द है तो जो हमारी जो छटी इंद्री है ना, जिसको हम तीसरी नेत्र कहते हैं, तीसरी चक्षु, जो तीसरा नेत्र जो होता है, वो अंतर मुखी होता है, वो अंदर की ओर देखता है, तो जब हम अंतर मुखी होते हैं, तब हम पाते हैं, कि हम आनन्द क्या है, वास्तरिक आनन्द यहाँ पे देवकी को परमानंद की प्राप्ति हुई थी. अब यहाँ पे देखा जाए कि शलोक में यशोदा परमानंदम नहीं बोला गया है. देवकी परमानंदम क्यों बोला, इस बात पर भी मैंने बहुत मन्थन किया, मनन किया. तो मैंने यह पाया कि देवकी, जो हमारे श्रीमत भागवतम में या भागवत पुरान में है, देवकी कौन थी? एक वो पीडा की पराकाष्था थे. दुख की, दुख की जो मताब परम सीमा हो सकती है, वो दुख को उनोंने जेला था पने जीवन में, देवकी ने. एक नव विवाहता स्तरी, शादी के तुरंट बाद, जिसके प्राणों का संकत, उसके प्राणों को उसका भाई, उसका प्राण हरने के लिए, मतलब लाला ये थोड़ उठे. फिर शादी की विवाहता की मतलब मंडब से उठते ही, उसको एक कारगार की भेट मिले, कई वर्षों तक वो कारगार में पड़े रहे. फिर सबसे बड़ी बात तो ये है कि एक के बाद एक उनके जो पुत्र हुए, नौ महिने तक गर्भ में दारण करके पुत्र को जन्म देते ही, उनकी दृष्टी के सामने, उनके पुत्रों का बड़ी निर्ममता से वध हुआ. और जिस एक अष्टम पुत्र, आठवे पुत्र की आस में वो बैठे रहे, कि आठवा पुत्र आएगा कृष्ण, वो हमें इन सब दुखों से हमें मुक्ति दिलाएगा, वो अष्टम पुत्र जैसे ही प्रगट हुए, कृष्ण भगवान, तो क्या हुआ, वो अपना वात कि यो ढध्ति दिलिएग की नदीटी का जीवन है, वो साधाररन्ड दुख नहीं है, दुख की पराकास्थ है, हम Collins की दुख की जीवन हम लोग पंको बोलने का को अधिकारी नहीं है, कि भुुक्ति है, कि हम लोग पुखई है, क्या जीवन में संकट है, प्रोलम्स हैं, किय कि आप लोग समझ रहें कि देवकी का जीवन और यहां पर देवकी का शब्द क्यों उपयोग किया गया है? जब देवकी को परमानंद की प्राप्ति हो सकती ही तो हम सबको क्यों नहीं? है की नहीं? और देने वाला कौन है? देने वाले कृष्ण भगवान है. क्रिष्ण भगवान है क्योंकि जिसके पास है वही तो देगा. राश्ट्र कवी रामदारी से दिनकर की जी की एक बहुत सुन्दर पंक्ति मुझे याद आ रही है. क्षमा शोबती उस भुजंग को, जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो विशहीन, दंतहीन, विनीत सरल हो? मतलब क्षमा भी उसी को शोबा देती है, जो विशेला सर्फ हो. जो है इनी जिसके पास कुच विश नहीं है, कोई दंत नहीं है, वो क्या अच्षमा, उसके पर ख्षमा शोभा नहीं देती है, जिसके पास जो है वही तो वह देगा, अभी हमें ये आनन्न क्या है, देवकी ने शायद से समझ लिया था, इतने सारे दुख जिलने के बाद भी कैसे आननन को परापत कर पाई? यह प्रशन भी मेरे अंदर उठा? तो देव की किस तरीकी से परापत कर पाई? शाइद से देव की यह समझ गई थी, कि जो यह प्रतिकूलता है, जीवन में जो प्रतिकूलता है, यह एक बादल के रूप में है, इसको देवकी ने एक बादल के रूप में देखा होगा शायद से, और यह खुला अकाश है, यह एक अनुकूल स्थिती होती है, और इसके ओपर जब हमारे अंदर विश्यम पर स्थितियां जाती है, तो यह काले बादल है, तो क्या कोई काला उसका जो अस्तित्व है, वो सदा के लिए रहता है क्या? आप बताएए, काले बादल का अस्तित्व सदा के लिए नहीं रहता, या तो उसको वायू, पवन, उसको मतला आगे धकेल डेती है, वो क्रिया शील रहता है, बादल एक जग स्थेर नहीं रहते, है की नहीं? या त तो फिर थोड़े अंतकाल के बाद, थोड़ी गरजना करके, बिजली करके, वो बादल अपना सित्व खो बैठता है, बारिश वर्षा के रूप में, है की नहीं, तो उस जब भी हमारे जीवन में काले बादल आ जाएं, उस समय हमें क्या करना चाहिए, हमें धहरे रखना चाह कि पूर्वे भी हम भैबीत होते हैं, कि अरे काले बादल आ जाएंगे, काले बादल आ जाएंगे, तब क्या होगा, मेरी कौन साहिता करेगा, जब काले बादल हमारे साथ होते हैं, उस सेमें भी हम व्याकुल रहते हैं, कि अरे मेरे साथ इतनी बड़ी विपत्ति आ गई, स परिष्टितियों को याद करकर के, काले बादल का स्वभाव है, कि वो हमारे बंदन से मुक्तों के आगे जाना चाहता है, पर हम हमारे मन से क्या करते हैं, उसको पकड़ के रख लेते हैं, आप इस बात को समझ रहें क्या, कि हम उसको, उसके साथ साथ आखे चाहते रहते हैं, उसको बार बार याद कर करके, तो हमें ऐसा नहीं करना है, अगर हमारा दृष्टिकों काले बादल पे ही पुरी तरह फिक्स रहेगा, तो हम कभी भी, कभी भी हम उस जो परमानंद का स्थोत्र है, यहाँ पर मैं कहूंगा, कि जैसे सूर्य को आप मान लीजे, कि सूर्य है, वो परमानंद का स्थोत्र है आकाश के लिए, प्रकाश का पूर्ण स्थोत्र है, मूल स्थोत्र है प्रकाश, उर्जा का मूल स्थोत्र है, सूर्य भगवान, तो अगर आकाश में जिस समय काले बादल होते हैं तो क्या सूर्य का स्थित्व उस समय गायव हो जाता है? जब काले बादल होते हैं काले बादल ने सपोज मतलब आप ऐसा कलपना कीजिए कि काले बादलों ने आकाश को ढख लिया है तो क्या उस समय सूर्य भगवान का सित्वक हो जाता है? सूर्य भगवान उस समय भी होते हैं. हमें क्या चाहिए? कि हमें देवकी के जैसे अपना दृष्टिकोन, अपना सारा संपूर ध्यान, अपनी पूरी श्रद्धा, अपनी पूरी निष्ठा, किसमें रखनी चाहिए? सूर्य भगवान के उपर, ना कि उन काले बादलों के उपर, तो क्या होता है? तो काले बादलों को अवसर मिलता है कि वो आगे चले जाएं. या तो फिर वो समय के अनुसार, वो काले बादल अपना सित्व खो दें. अगर हमने वो धैरे कर लिया, अगर हमने ये धैरे रखना सीख लिया, अगर हमने सूर्य में श्रद्धा रखनी सीख लिया, तो कितना ही काला बादल क्यों ना आ जाए? कितना ही, कितनी ही क्योंनी गर्जना कर ले? कितनी ही क्योंनी दामनिया वो बरसा दे? तो क्या वो हमेशा के लिए हमें मतलब हमें जग जोड सकता है बिलकुल नहीं तो ये रहस से मुझे प्राप्त हुआ ये एक अनमोल मोती है है कि नहीं आप लोग के सामने इसलिए मैंने आज ये प्रस्तूत किया कि ये ही मैंने मेरे जीवन में بھی अपनाया था कि हमें ये एक जब्भी हमाई जीवन में विश्ण परिस्तिती आए जब्भी हमें ऐसा लगे कि हम कुछ थोड़ा बहुत, कुछ अन्ष तक हमें परिस्तितियों ने या काल ने देवकी बनने का अफसर दिया है तो यह हमें समझ के खुश हो जाना चाहिए कि यदि हम थोड़ा बहुत कुछ अंश तक अगर यदि देवकी बन गए हैं, तो जरूर कृष्ण जी का जन्म होने वाला है परमानंद का जन्म होने वाला है यदि इस तरीके से हमें पूरी श्रद्धा होगी कि यह जो विशम परिस्तितिया है यह प्रतिकूलता है यह हमारे लिए ही है हमारे कुछ लाब के लिए है कोई भी विशम परिस्तिति है कोई भी प्रतिकूलता है नहीं नहीं सर अभी नहीं अच्छा प्रतिकूलता के बारे में आप लोग को यह कह रहा था कि कैसी भी प्रतिकूलता ही अनुकूलता है यह शीशक कितना इसको मैं सिद्ध करके दिखाता हूं आपको कि जो प्रतिकूलता है उसमें हमारा मन का वास्तविक सभाव किदर होता है हम प्रतिकूलता में ज्यादा तर हम अंतर मुखी हो जाते हैं और इसके वेपरी जब होती है तो उसमें हमारा मन जादा तर बहिर मुखी हो जाता है अनुकुलता के समय में जब कुछ अच्छा अच्छा चल रहा है उसमें हमारा मन बाहर की ओड़ने लगता है है की नहीं बाहर ये जगत की ओर जब सब कुछ अच्छा चल रहा है अनुकुलता है तो हमारा मन बाह होता है न कि हम पूरे जीवन इतने ज़्यादा बहिर मुखी होने के आदी हो जाते हैं हमें आदत हो जाती है बहिर मुखी होने की कि जब कोई विश्वमता आती है प्रतिकूलता आती है तो भी हम बहिर मुखी होने लगते हैं इस चीद से हमें साफधान होना है। इस चीद से मैं भी साफधान हुआ था। इसलिह मैं आप सब को भी साफधान कर ऑग कि जब भी आपके जीवन में, यदि कभी कोई प्रतिकूलता आए तो आप भाहिर मुखी किस प्रकाष्ट, दो तरीके साप भाहिर मुखी होते हैं। प्रतिकूलता आए, तो आप बहीर मुखी किस प्रकाश, दो तरीके से आप बहीर मुखी होते हैं, एक तो यह है कि हम किसी को दोश दे देते हैं, किसी भी भाहरी व्यक्ति, वस्तु या परिस्थिति, इसके उपर पूरा दोश कर देते हैं, कि फलाने व्यक्ति के कारण मेरे आपक्राइब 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 आपक्र कि लोगों से भिक्षा मांगते हैं, कि हमारी साहिता करो, हमारी साहिता करो, हम पर बहुत बड़ा दुख आया है, होता क्या है, कि हम एक अपेक्षा से किसी के पास जाते हैं, साहिता मांगने के लिए, और सामने वाला यदि वो अपेक्षा पर पूरा खरा नहीं उतरता है, त तो उस तरीके से एक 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 अलग चाप्टर शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से मैं कहह रहा हूं कि हम इतने जादा बहिर मुखी होने कि हमारी आदत हो जाती है। जब भी अनुकुल समय होता है तो भी हम बहिर मुखी होते हैं। भूष हम उता प्रतीकुल्ता करे है वह जाता है, कि जब प्रतीकुलता ले तो ह हम अन्तर मुखी हो जाएं, बन्तर मुखी। नहींि एडियों था भी अरतर मुखी पर रिद्था के प्रोफ के प्रतिकूलता दिचान ही ही है कि जा रों प्र्लमुखी सदा सुखी तो अब आप लोग इतने समझ्ज रहे हैं आप लोग फुदी clean कीzen कि प्रतिकूलता ओँ जादा अचिह weologन Sal onu नूर्ट जादे अच्छे, प्रतीकूलता हुमें आन्तर मुख्य होने का एक रास्ता दिखाती है, यदि हम समझदार हैं, तो हम आन्तर मुख्य हो जाएंगे, आन्तर मुख्य होंगे, तो हम जो सूर्य हैं हमारे भीतर bench, केते हैं, सूर्य कोटी समप्रभ, कोटी सूर्यों के सममान, सदा वसंतम हृडियार् रविंदे, नहीं हमारे हृडिय कमल में, नहीं कोटी सूर्य के सममान जो कौन बैठे हैं? परमानंद रूप में, जो आनंद गन जिसको आप कोई भी नाम दें, कुछ भी इश्वर बोलें, जिसको भी आप सत्ता बोलें, परम सत्ता, यह जो हमारे भीतर ही मौझूद है, उसकी तरफ आप सजग हो पाएंगे, प्रतिकूलता की समय, जब आप अंतरमुखी हों, ऐसा नहीं है कि यह अफसर आपको अंतरमुखी होने पर नहीं मिलता है, यदि सब कुछ जब अनुकूल होते तो नहीं मिलता है, जब अनुकूल हो तो भी आप अंतरमुखी हो सकते हैं, और वास्तव में मानव जीवन का वही उदेश है, क्या उदेश्य है? कि जब हम अनुकुल समय से गुजर रहे हों, उस समय भी यदि हम अंतर मुखी हो सकें, तो उससे श्रेष्ट कोई जीवन है क्या? मेरी नजर में तो और कोई से श्रेष्ट जीवन नहीं है. जीवन का यही सार है मेरे इसाब से, कि जब अनुकुल समय चल रहा है, तो भी हम अंतर मुखी हो सकें, अपने इस तोत्र को पहचान सकें, और जब प्रतिकुल समय हो, तो बहिर मुखी होने से सावधान बचें, अपने मन को बचाएं, कि बाकी लोगों पर उंगलियानी अचें, तो मैं यह कहना चाहूंगा, कि आनन्द की स्थिति या परमानन्द की स्थिति इसको पाने के लिए, मेरे पास टू स्टेज फॉर्मूला है, तो जो इसका पहला स्टेप है, वो यह है कि अवप्रसनिता के कारणों से दूर, अवप्रसनिता के कारणों को दूर हटा बाहरी जगत के कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तू, या कोई भी परिस्तिती, यही हमें अप्रसनिता दिला सकते हैं. आप लोगों मैं फिर से बताता हूँ, बाहरी जगत की कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तू, या तो कोई भी परिस्तिती, हमें दुख दिदे सकते हैं, या तो अवप्रसनिता दिला सकते हैं. तो अवप्रसनिता के कारौन से को दूर हटाना, इसका मतलब यह रही है, कि हमें बाहरी जगत से दूर भाग्के हमालया में कई चुप बैच जाना है, ऐसका मतलब यह है, कि हमें कोई भी जब कुछ भी अषसा कुछ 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 अरू अनुभा हो, कुछ भी हो तो थो पटार जादा बेटना है उसको अमारे हृदय में ज्यादा स्थान नी देना है, हमारे डिष्टी उस पर ज्यादा नहीं होनी चाहिए. और दूसरा स्टेप जो है, जैसे कि कोई गारी है, वो रिवर्स गेर में चल रही है, तो रिवर्स गेर से पहले तो इसको नूट्रल में आना पड़ता है, जादा तर हम लोग क्या करते हैं, कि हमारे चौबिस घंटे होते हैं, उसमें अगर हम देखें कि हमारा जो टाइम है, हमारा जो समय है, हम वो किसमें बिताते हैं, किस चीज को जादा सोचते रहते हैं, किसे ने किसी व्यक्ति के बारे में सोचते रहते हैं, उसने ऐसा क्यूं बोला, उसको ऐसा नहीं बोलना चाहिए, या तो किसी वस्तु के बारे में सोचते रहते हैं, या तो किसी परिस्तित भी दे सकती है, पर अवप्रसनता देने की गुझाईश या संभावनाई जादा है. तो इस से हमें सजग हो के बार बार अपने मन को न्यूट्रल गेर में लाना है. गारी जब रिवर्स गेर से न्यूट्रल गेर में आई, पाद में इसको फरवर्ड गेर में डालना हो, कि यदि जाना हो, तो हर एक परिस्थिती में, चाहें वो अनुकूलता हो, या प्रतिकूलता हो, यदि हम हर एक परिस्थिती में, यदि हम हर एक परिस्थिती में कृतग्यता, या तो ग्राटिट्यूट दे सकें, कृतग्यता, बद अपने हृदे से आभार दे सकें, हमारा बहर मुखी भाग रहा है, भटक रहा है, किसी ने किसी छोटी मोटी व्यक्ति, परिस्टिती से, मैं इसमें पास नहीं हो पाया, मुझे ये बिमारी हो गई, ये सारी परिस्टितिया ही तो हैं, इंसे में ये लिए बार बार अटक के रहे गए, तो हमारा जीवन का जो व करने के लिए हमें जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, कि हम हर एक प्रतिकुलता हो या अनुकुलता हो, हर एक परिस्तिती में हम इश्वर का या तो अपने प्रभू का धन्यवाद करेंगे, हमारे पूरा ध्यान केंद्रित होगा किसके उपर, उस सूर्य के उपर, जो कि कभी जिसका स्थेत्यों कोई भी काला बादल छुपा नहीं सकता है, किसी भी काले बादल में इतनी शक्ती नहीं है, कि वो सूर्य को सूर्य पर ग्रहन कर सके, कि उसका पूरा आवरान कर सके, काले बादल आते हैं और जाते हैं, वो स्थिर नहीं रहते, तो इस प्रकार से ये मेर यह एक अज्जोक का डिव शूटा सा बिशलेशन किया है, यह एक उन्दिव शॉटा सा इस पूरना विशलेशन किया है, यह एक planning किया है ब्रीशफ में समय की हमरियादा की अनुसार मैं पूरना विशलेशन नहीं करोंगा अब मैं आप लोग के सामने एक दूसरा पांच तरीकी की शक्तियों के बारे में थोड़ा सा थोड़ी सी चर्चा करूँगा. पांच तरीकी की शक्तिया मैंने मेरे जीवन मेरे अनुपर जो पहली शक्ति है उसको कहते हैं शारिक शक्ति, फिजिकल स्ट्रेंथ, तो शारिरिक शक्ति और उसके ऊपर जो दूसरी होती है वो बाद्धिक शक्ति होती है, वैचारिक शक्ति, तो शारिरिक शक्ति, बाद्धिक शक्ति और इसके ऊपर एक तीशरी शक्ति होती है, वो है इंद्रिय शक्ति, हमारे इंद्रियों से जो प्र तो कि अध्त करना क्या इतना असान होता है? हमें रीक अगर शरी को ताकत बनाना है, तो उके लिए कटिन परिष्वम करना है, व्यायम करना पड़ता है, व्यायम करना पड़ता है, एक अनुशासन की अभषक्ता है. है और रहा? बॉद्धिक शक्ति का विकास करना है, तो क्या वो एक दिन में आचानक से हो सकता है? बॉद्धिक शक्ति का विकास करने के लिए भी हमें काफी अभ्यास करना पड़ता है, काफी उसका अध्यान करना पड़ता है, विद्या ग्रहन करने के लिए, काफी depth में जाना पड़ता है तब जाके हमारी बुद्धी का पूर्ण विकास होता है बॉद्धिक विकास भी काफी लंबा प्रोसेस है और इंद्रिय शक्ति जो है मतलब जो हमारी इंद्रियों से जो हमें शक्तियां प्राप्त होती है जैसे कि हमारे किसी को भी अगर संगीत में अगर एक्सपर्ट बनना है तो उसको बहुत रियास की जरुवत होती है वो अचानक से संगीत में एक्सपर्ट नहीं हो सकता ऐसे ही अगर किसी को तीरंदाजी में अगर उसको निशनात बनना है तो उसको काफी अभ्यास करना पड़ेगा तो इतने अभ्यास के बाद भी इतने अभ्यास के बाद भी इन तीनों शक्तियों में कोई गारंटी नहीं होती है कि वो आपको हमेशा सफलता दिला सकें कितना ही अभ्यास क्यों ना किया हो वो तीरंदाज ने आतीत में कितने ही सारे मैडिल जीते हों, पर क्या वो गैरंटी दे सकता है कि अगली प्रतियोगिता में वो फिर से जीतेगा? नहीं, उससे भी चूख हो सकती है. तो इंद्रिये शक्ति, ऐसे ही बादिक शक्ति में, कितना भी विकास हो कि अगली बादिक शक्ति का, पर अच्छे से लोगों का कभी भी बुद्धी, या तो समृति में कभी कुछ उसको बूल सकता है, या उसके कुछ नेने लेने में कुछ चूख हो सकती है. वो ऐसा तो कोई नहीं हो सकता है, उसके कभी कोई चूखी नहीं हो सकती ही बाध धिक स्थर पह है, और ऐसे ही तिसरा देकर जैग को बुद्ध शारेिक स्थर पहे हुआ। शारेख शारेख शक्ति उसक्ति, बुद्धे नहीं हासİL कर ली, मैं यह नहीं कह रहा हूं कि यह तीनों शक्तिया कुछ खराब हैं यह इसका हमें इसके पीछे नहीं जाना चाहिए बिलकुल जाना चाहिए हमें वियायाम भी करना चाहिए हमें अध्यान भी करना चाहिए और हमें जो भी हमारे इंद्रियों से कोई तैलेंट हम तैलेंट की ल मैंने मेरे इस जो कि कवी साब ने बताया, जसु भाई कवी जी ने, कि जैसे कि मेरे सामने दो चुनौतियां थी, Cancer भी था और Paralysis भी था, इन दोनों चुनौतियों से मुझे लड़ना था, और इस समय मैंने इन तीनों शक्तियों के अलावा, मेरी दो और शक्तियों का मैंने उप्योग किया, तो क्या आप लोग सुनना चाहेंगे कि वो दो शक्तियां क्या थी? ओके, सुनके अचल, तो प्रान शक्ति, या तो जिसको मैं कहता हूँ, इच्छा शक्ति या प्रान शक्ति, इसको आप लोग मनोबल भी कह सकते हैं, यह मेरी चौथी शक्ति है, जो शक्तियों की अधियों अगर हम श्रिंखला बनाएं, तो चौथे नंबर की जो शक्ति है, वो है प्रान शक्ति, इच्छा शक्ति या मनोबल, और जो सबसे सर्वोच है, चले सर्वोच पर जाने से पहले, यह प्रान शक्ति और इच्छा शक्ति हम डेवलप कैसे कर सकते हैं, इसका विकास कैसे कर सकते हैं, यह भी प्रशन आप के अंदर आ रहा होगा. इसे लोग बहुत कहते हैं, आपके अंदर मनो बल बहुत है, आपकी इच्छा शक्ती बहुत है, पर इच्छा शक्ती बढ़ती कैसे है, इसकी विकास, आप लोग कैसे कर सकते हैं? एक तो मैंने बताया, कि सूर्य के उपर हमारा ध्यान होना चाहिए, ना कि काले बादलों पर. यदि हम सूर्य पर पूरा विश्वास रखेंगे और ये मान लेंगे, ये सत्य है कि काले बादल की कोई ताकत नहीं है कि वो हमेशा के लिए हमारे जीवन को ढखे रखे, उसको तो आगे जाना ही है हम भी अपनी मुर्खता से उसको पकड़ के रखते हैं, यदि हम इस तत्य को समझ लें तो सबसे बड़ा तो हमारी इच्छ शक्ती वैसे ही बढ़ जाएगी है की नहीं, और उसका दूसरा भी एक प्रैक्टिकल उपाय है जो की बहुत ही असान आओ सरल है और उस उपाय को उप्योग करके हम लोग अपने जीवन में अपना मनोबल धीरे-धीरे करके बहुत ही बढ़ा सकते हैं इतना आपने आपको द्रेड कर सकते हैं मजबूत कर सकते हैं की कोई भी संसार की ताकत आपको हिला नहीं सके और वो और वो जो है वो है हमारे प्रानयाम इसलिए मैंने इसको प्रान शक्ती भी बोला था जैसे अस्टांग योग में का जाता है प्रानयाम और ध्यान प्रानयाम ध्यान समाधी तो प्रानयाम और ध्यान जो लोग नित्य करते हैं तो बिदेख लोग निरंतर करते हैं, वो लोग स्तित्व प्रग्य हो जाते हैं. सुक और डुख की दोनों की स्टिति में, उजादा विछलित नहीं हो पते हैं. यह तो श्रीमत बहगत कीटा मैं चातूर्त अध्याय में लिखाई हैं. तो फिट्वप्रग्य होने की श्टिति में हम कैसे हो पाएंगा हैं, यति जो लोग निरंतर, प्रानायम और ध्यान करते हैं, तो मैं यह जरूर आप लोग से कहूंगा कि इस शक्ति को मामूली नत समझे बिल्कूल मामूली नत समझे आप लोग, कुछ लोग सोचते हैं कि हम कि ऑलेब उसके प्राणायम घ्हां कर रहे हैं, या योग कर रहे हैं, जिन अि kenya कि हमारा शरीर स्वस्त हो जाए या मानसिवास्त चाए हुँ, ये किस प्रतिकुल स्थिती में ये कब ये तर्फुर्प ителейर दो नियन ओ की नहीं आपका शरीर जैसल युवा इसलत्य में तया है व्रिद्ट बष्थरू बी उतना ही इतना ही उतना ही इंदम इक्वल मात्र में ताकतवर रह सकते है लेह सकता है वो नैच्रली यह प्राकृतिक रूप ब में काम होगा इसरे बाधधिक जितना आप याद कर सा निया एक चोटे बालक में रोती है पुरे-फुरे भगवत कीता इक चोटा बालक याद कर सकता है दीड़ी-दीरे ओटीोच्ति दीरे दीरे लागत कहते है, right, input को, आपको investment जादा डालना पड़ेगा, जैसे जैसे समय का चक्र आगे बढ़ेगा, और उसके जो returns मिलेंगे, वो उतने नहीं मिलेंगे, जितना आपको पहले मिल रहे थे, ठीक है, और इसके returns में कोई guaranteed भी नहीं है, इस नौद गारेणीड रिटर्ण, यह तीन जो पहले की तीन शक्तियां, इसमें आपको सफलता भी मिल सकती है, हो सकते हैं, और उसके हैं और सफलतार भी मिले, पर नन्ठू, जो आगे की दो शक्तियां है, इसमें आपको guaranteed है, कि आप कभी भी fail नहीं हो सकते हैं, और ये गारेंटीड है कि ये शक्तियां क्षियन नहीं होती है, इसको काल छू नहीं पाता है, हमारे मनो बल को, अगर हम, तो ये कितनी अन्मोल चीज है ये शक्ति को, और कोई भी, कोई भी, आजकल आप देखें तो पूरे विश्व में सब लोग ये तीन शक्तियों के पीछ ही ही भागते हैं, या तो वो बाद्र्व करते हैं, और दो जो भी झायाँगों कोचिंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, या तो लोग जकल जाएनव्टी गषाशियं का भी का विकास करने के लिए, आ तो फिर वो टिसी टालेंट को बढ़ाने के लिए, क्लिसी, मिलेम्ल डिक यो ये नियुकों शक्तियों शक्तियों से भी काफी अत्यन्त महतवपून एक अगत्य की चीज है जिसको हम भूल चुके हैं और उसको मैं आप लोको याद दिलना चाहता हूं उसको हमें नहीं बूल लाएं और वह है इच्छा शक्ति यह प्रांशक्ति थो मैंने बताली है और अन्त में जो इस पाईदान में सबसे ऊपर है क्यो सबसे उच्र अंच अपर ओर उच्च कोटी की शक्ति है जो ये शक्ति ऐसी है कि जिसने शक्ति का रस्चक लिया वो इस जीवन में आने वाली हरेक प्रतिकुलता का सामना बड़ी निर्भाई तरसे कर सकता है तो बिल्कुल सही का आपने है मैं भी पूछने ही वाला था ओडियंस में से आत्मशक्ति इसको मैंने पूछले कर सकते है इसके लिए मैंने आतिट्यूड ओफ ग्रैट्यूड ये एक फॉर्मुला आप लोग को याद रखना है कौन सा फॉर्मुला है आत्मशक्ति विकास करने का आतिट्यूड ओफ ग्रैटूड जशुबाई ग्रैटूड को गुजराती में धन्यवाद का किष्थिति या अभार किष्थिति हमेशन तो हर एक परिस्थिति में आपको किसी ने कुछ गलत बोला, कुछ अप्शब्द बोले उस समय भी अगर यह आत्मशक्ति का विकास करना थोगा मुश्केल है, अगर यही सबसे सरोच्छ शक्ति है जिसने इसको पा लिया उसके लिए कोई भी प्रतिकुलता को पार करना तो कोई भी जीवन जैसे कि कहते है ना कि डायमेंड है कोई हीरा है उसके उपर उसको अगर जब वो रफ होता है जब वो पृत्वी से निकलता है तो वो रफ डायमेंड होता है वो हीरा होता है, उसमें इती चमक नहीं होती है, उसको चमकाने के लिए, उसको बार बार थोकना पड़ता है, उसको गिसना पड़ता है, तो यह ऐसी प्रतिकुलता होती है, जब भी हमारी जीवने प्रतिकुलता होती है, हम सब एक रफ डायमंड है, हम सब में हीरा बनने की ए जहां कि यह सदन और शुकोषबवन के यह सदन भीरों तो यह सब हीरों की खान से बढ़ा हुआ है। मतब हम सब हीरे हैं। हम यह समझना है यह बस कि जब भी जीवन ने प्रतिकूलता आई तो हमें बस यह समझना है, कि शायद यह थोड़ा सा और घिसा जा रहा है, ताकि हम थोड़ा और जादा चमक सकें, यह भी हमारे भले के लिए ही है, अब इसके साथ मुझे लगता है कि जशु भाई की मैंने मेरा समय समापत हो रहा है, तो मैं अब भी उपसंगार में, उपसं मेरे दिल से धन्यवाद करूंगा, अबहार करूंगा, कि उन्होंने मुझे एक अवसर दिया, मुझे बालक को, एक अवसर दिया, कि मेरे जीवन की कुछ बात मेरे अनुभाव से जो मैंने सीखा है थोड़ा बहुत, वह आप सम्मक्ष प्रस्तुत कर सकूं, आप सम्मक्ष प्रामान है कि आप लोग इतनी अच्छे से तालियां बजा के मुझे अभी सुनाएंगे, तो अभी आप तालियां बजाएं तो मुझे पता चले, जी दन्यवाद, और जशु भाई कवी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, अभिनंदन आभार, क्योंकि जशु भाई एक जो कड़ी हैं जिनोंने मुझे गुजरात विश्वकोष परिवार से जुड़ाया है, और मैं जानता हूँ कि यह जो धिरुबाई ठकर जी ने, आदरनी परम पुझनी, धिरुबाई ठकर जी ने इस संस्था की नीव रखी थी, और उस इस विरिक्ष का विकास, उसको विर अगर मैं भी कुछ अपना चोटा सा योगदान कभी भी भविश्य में दे सकूँ, तो मैं अपने आपको बहुत ही खुशकिस्मत और सोभागिशाली समझूगा, मुझे आगे भी सेवा कोई यह दी अवसर मिले तो, और अन्त में, मैं आप सब लोग को, अपनी द्वारा, स सुनाना चाहूँगा, आप सब के सामने निवेधन करूँगा, और इस कविता का शिर्शक है कि कैसे कह दूँ, तो कविता इस प्रकार है, और कविता के बाद मेरा पूर्णे वे राम होगा, कैसे कह दूँ, कि मैं ठग गया हूँ, जाने कितनों की उर्जा हूँ मैं, कैसे कह दूँ, कैसे कह दूँ, कि दुर्बल निबल हूँ मैं, जाने कितनों का मनोबल हूँ मैं, कैसे कह दूँ, की नीरस हूँ मैं, जाने कितनों का आनंद रस हूँ मैं, कैसे कह दूँ, की घंगोर श्याम हूँ मैं, कैसे कह दूँ, की घंगोर श्याम हूँ मैं, जाने कितनों का सतरंगी मेग धनुष हुँए कैसे कहे दूँ की असहाई हुँए जाने कितनों का एक मात्र संबल हुँए कैसे कहे दूँ की अक्षम हुँए कैसे कह दूं की अक्षम हुमें, जाने कितनों की शमता का मानक हुमें, कैसे कह दूं की अंधियारों में डूबा हुमें, कैसे कह दूं, यह मेरा अंतिम पध है, तो आप सब लोग का विशेश प्रेम और ध्यान आकरशित करना चाहूंगा, कैसे कह दूं की अंधियारों में डूबा हुमें, जाने कितनों का शरत चंद्र हुमें, धनेवाद.